गुरुवार को राज्यसभा में MPK बैतूल के गाउं का बोल बाला हो गया दरसल राज्यसभा सांसत धर्मेंदर प्रधान बैतूल के एक गाउं बाचा की तारीफ करते हुए दिखें उन्होंने देश में आधुरी गाउं के लिए बैतूल के गाउं का उधारन दिया इसके बाद से सभी का ध्यान बैतूल के बाचा गाउं पहुँच गया पहले आपको सुनवाते हैं कि सदन में धर्मेंदर प्रधान ने क्या का जो बैतूल को चर्चा में ले आया उपसवापति जी बैतूल जिले की बांचा गाउं हम गया था गोडा डंगरी ब्लाक, बेतूल जिले में हमको सोभ़द्या मिला अनील हुई के नाम के कि गोंड समाज की एक बैति की घर में उस माता को दरसन सुकी पत्थिनी को दरसन करने के लिए हमें मोका मिला उसकी घर में क्या-क्या है उनको चाई प्या में ने, उनकी घर में लाए बेहन जी हमको चाई पिलाओगे वरादर के साथ हमको चाई पिलाए परदान मंत्री आबास योजना से घर मिला है बिजली पहुंची है LPG Connection उज्जोला योजना में पहुंची है Solar Light पहुंची है Solar Cooker पहुंची है सच्च भारत में Toilet लगी है पॉस्चूओं के लिए अलग घर बना है अर्नपुर्ना मंडप के नाम पे Kitchen Garden बनी है पानी उस गाउं में चोहतर लोगों की आदिवासियों की गाउं है पानी सरंक्षन के लिए Water Set System लगी है Hand Pump परियाप्त मात्रहें में है लेकिन अभी उशार परी है नर्मे जलाएगी सोरोजगार के लिए पसुपालन, कृष्षी S.H.V. मूमें और बागवानी और गाउं भर में Concrete Road और नाली की बेवस्ता अभी दूसरा खुशी उस गाउं में इसलिए है कि सोच्च भारत की सर्वे उस गाउं में आई है ये नई भारत की गाउं हो रही है सभापती जी किसी को क्यों पीडा होनी चाहिए भारत अगर अपनी पेर पे खड़ा होगा आत्मनिर्वर होगा अब आप इन तस्वीरों को देखिए ये तस्वीरे उसे गाउं की है जिस गाउं का जिकर सदन में किया गया दरसल बैतूल के एक छोटे से गाउं बाचा में पेट्रोलियूम और प्रकृतिक गैस मंतरी धर्मेंद्र परदान पहुचे थे उन्होंने गाउं की जो आधुनिक्ता देखी और एक परिवार के घर में पहुचकर चाय की मांग कर देखिए सदन में जिक्र करने के बाद देश का ध्यान बैतूल पर तो गया तो एमपी तक भी वहाँ पहुच गया उस आधुनी गाउं को देखने जिसका जिक्र सदन में उठ गया हम जब वहाँ पहुचे तो हमने देखा कि ये गाउं सोलर विलेज के नाम से प्रसेद है और बैतूल के घोडा डूंगरी विकास खंड में ये गाउं है गाउं वालों ने हमें बताया कि पहले इस गाउं में खाना बनाने के लिए मैलाओं को जंगल जाकर लकडी काट कर लानी पड़ती थी लेकिन अब गाउं को आदर्श बनाने के लिए भारती सिक्षा समीती ने प्रयाश चुरू किये हैं और इस गाउं के लोगों के सभी घरों को सोलर पैनल दे दिये हैं अब सभी घरों में सौर उर्जा का पूरा उप्योग किया जाता है कि अब चुले में बनाती थी तो लखडी लखते थी धूवा को अब है है शोले व हेलर पे अब दर्वाल नहीं लगता लग्री भी बिने लगती गो जोली पर हम रत्तन काले होंbon सोलर पेनल लगे हैं और वो सोलर पेनल से सभी लोग खाना बनाते हैं जो कुक इस्टोर लगा हुआ है इससे फाइदा ये हुआ कि महिलाए अब जंगल में लकडी लेने नहीं जाती नहीं उनको दोड़े से सामना करना पड़ता है और बहुत खुस है वो इस सोलर चूले में चारों और से घिरी हर्याली के बीच बसे इस छोटे से गाउं में कुल 74 परिवार रहते हैं पानी की समस्या से जूजते इस गाउं में जल सनरक्षन के लिए भी बहतरीन काम किये गए हैं उसी के चलते गाउं वालों ने हर घर में सोक फीट बनाय है जिसमें घर का पानी घर सोलर सिस्टम लगाए गए हैं सोलर पैनल्स लगाई गए हैं जिनके माध्यम से लोग भोजन भी बनाते हैं और घरों के प्रकास की विवस्था भी होती है हमारी कोशिस रही है कि इस गाउं को एक आधर्स गाउं के रूप में विक्सित किया जाए ग्रामीन विकास वुभा वह स्वक्षता के लिए पहले से भी आधी हैं और एक आधर्स गाउं के रूप में उसे विक्सित किया जा रहा है सरी सूलर पैनल वगएरा और इस अब कि वह सी एसार मत से हैं कंपनी द्वार लगाए गए हैं कंपनियों का प्रावीजन रहता है से सारमत में काम करने का उससे प्रतियक घर में सोलर पैनल लगाए हैं जिससे सोलर रूर्जा का उप्योग यह एक जिले के लिए नवाचार है जो अन्य गाउं में भी लोगों को जल संरक्षन में बहुत अच्छा काम हुआ है गाउं के लोग आपस में स्रमदान भी करते हैं जो भी बरसा जल है उसे रोकने के समुचित प्रियास वहां हुए हैं यह प्रियास जिले के अन्य गाउं में भी रेप्लिकेट हो इसके लिए बाचा में बिसेश प्रियास जिल रुटता को लेकर काफी वो खुश थे हैं जिसकी वज़े से उन्होंने राज्य सवाब में इस गाउं का उदार दिया बैतूल से राजिश भाट्या की रिपोर्ट